तो दोस्तों जो लोग मेरी तरह मॉर्निंग में जिम जाने की बात करते हैं लेकिन सुबह टाइम में उट नहीं पाते उन्हें जिस दिन से पता चला है कि सलार का टीजर सुबह पाच बजे आने वाला है वो लोग चार बजे से अलार्म लगा कर सुबह उटने की आदत बना र सबसे पहली बाद सुबह टीजर आने के 15-20 मिनट बाद सबसे बड़ी नीज यह होगी कि सारे मुवी के ट्रेलर टीजर के रिकॉड टूट चुके हैं क्यूंकि सलार मुवी के टीजर के इंतजार हर किसी को है एक और इंपोर्टेंट बात है कि हर कोई बस यही चाहता है कि यह मुवी केज़ अप यूनिवर्स का हिस्सा हो जब सिस मुवी का पहला पोस्टर आया है हर किसी के दिमाग में बस यही बात है कि यह मुवी केज़ अप का हिस्सा है क्योंकि इस movie का color pattern भी KGF की तरह है और poster से ऐसा लगता है कि दोनों movie एक ही time पर base है और इसकी भी कहानी कहीं न कहीं mining area से जुड़ी हुई है तो ऐसी बहुत ज़्यादा high chance है कि दोनों movie एक ही universe का हो और अगर इस बात में थोड़ी भी सच्चाई हुई ही और हमें सलार में Rocky भाई की entry देखने को मिलती है तो दोस्तो Hollywood और Bollywood की सारी movie एक तरफ और सिर्फ Rocky भाई और प्रभास को एक frame में देखने की खुशी एक तरफ और मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि इस teaser को सुबब 5 बजे ही क्यों release कर रहे है जिस पर एक बहुत ही बहतरीन fan theory निकल कर आई है कहा ये जा रहा है केजेब 2 में Rocky भाई लाश्ट में जिस टेम में जहाज और अपने सोने के साथ समुदर में डूबा था उस समय सुबब 5 बजे थे और इसे सलार के साथ करनेट करके दिखाया जा रहा है लेकिन ये थोरी कहा तक सही है ये मैं नहीं बता सकता इसके अलावा teaser में हमें उतना ही दिखाया जाएगा जिसे देखकर हमें movie के लिए excitement बनी रहें बल्कि teaser में हमें बिल्कुल भी वो नहीं दिखाया जाएगा जिसे देखकर कहाणी के बारे में हमें hint मिले मतलब दोस्तों कर टीजर आएगा जरूर लेकिन हमें बहुत नाप तोल के दिया जाएगा सिर्फ उतने ही दिखाया जाएगा जिसे देखकर सिर्फ हम ट्रेलर के इंतजार कर सकते हैं और ऐसे वीडियो मेरे चैनल पर आती रहती है जिसे अगर आप मिस नहीं करना चाहते तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना और अपना साथ बनाए रखना तरून थिंकिंग के साथ